नमस्कार, Newstrack के Y-Factor में आपका स्वागत है। मैं हूं योगेश मिश्र। लंबे समय तक चलने वाले मुकदमे और अदालत पर मुकदमों के बोझ की बात आप सबने जरूर सुनी होगी, पर आज हम बात करते हैं एक ऐसे मुकदमे की जो बीते 150 सालों से भारत की अदालत में चल रहा है। दिलचस्प यह है कि यह मुकदमा एक मंदिर का है और जिस मंदिर का मुकदमा है उस मंदिर से स्वामी रामकृष्ण परमहंस जी का सीधा रिश्ता बताया जाता है। और अब आप सोच सकते हैं कि किस तरह न्यायपालिका मुकदमों को निपटाती है और न्यायपालिका का मुकदमों के बारे में क्या नज़रिया होता है। कलकत्ता उच्च न्यायालय में पिछले 150 वर्षों से यह कानूनी लड़ाई चल रही है। इसे देश में सबसे लंबे समय तक सुना जाने वाला कानूनी मामला कहा जाता है। इस मुकदमे की शुरुआत 1872 में हुई थी, जब ब्रिटिश औपनिवेशिक कानून सर्वोच्च शासन कर रहा था। यह मामला कोलकाता के विश्व प्रसिद्ध dakshineswar मंदिर के संचालन के लिए रानी रश्मोनी यानी रासमणि के अर्पणनामा, जिसे कर्मों का समर्पण भी कहा जा सकता है, उससे संबंधित मूल याचिका का है। अब फिर इसे जस्टिस बी शराफ की कोर्ट में मेंशन किया गया है। परोपकारी और मंदिर के संस्थापक रासमणि ने 1861 में अपनी मृत्यु के एक दिन पहले मंदिर को चलाने के लिए पांच व्यक्तियों को सेवायतन के रूप में नियुक्त किया था। उन्होंने छह गवाहों की उपस्थिति में विलेख पर हस्ताक्षर किए थे, जो उनकी मृत्यु के छह महीने बाद अलीपुर की अदालत में दाखिल किया गया। 1872 में दो सेवायतों ने उच्च न्यायालय के एक ब्रिटिश न्यायाधीश के समक्ष याचिका दायर की। 40 साल तक मामले की सुनवाई के बाद कोर्ट ने 1912 में मंदिर के कामकाज को चलाने की योजना बनाई। उन्नीस सौ उनतीस में कोर्ट ने मंदिर को चलाने के लिए नई गाइडलाइन जारी करने और न्यासी बोर्ड बनाने का फैसला किया। जैसे ही मंदिर के सेवायतों की संख्या 200 से अधिक हो गई, न्यासी बोर्ड के चुनाव में उनके मतदान के अधिकार का फैसला करने के लिए 1972 में मामले की फिर सुनवाई हुई। अदालत ने 1986 में एक आदेश पारित किया, जिसमें कहा गया था कि चुनाव हर तीन साल में अदालत द्वारा नियुक्त अधिकारी की देखरेख में होगा। मामला फिर 2021 में अदालत के सामने रखा गया, जिसमें यह दावा किया गया कि बोर्ड के प्रमुख को पिछले 35 वर्षों से सेवायतों को अंधेरे में रखते हुए चुना जा रहा था। हाई कोर्ट के पास उपलब्ध रिकॉर्ड बताते हैं कि मामले की सुनवाई 1872 की मूल याचिकाओं के आधार पर की जा रही है। विवाद का नवीनतम जोड़ यह है कि न्यासी बोर्ड के प्रमुख को अंधेरे में रखते हुए चुना जा रहा था। dakshineswar kali mandir की स्थापना उन्नीसवीं शताब्दी के मध्य में रानी रासमणि ने की थी। वो एक सामाजिक कार्यकर्ता के तौर पर जानी जाती थी। अठारह में रानी रासमणि ने भक्तों के साथ काशी की यात्रा करने की योजना बनाई। उनके साथ 24 नावों में रिश्तेदारों आदि को यात्रा करनी थी। कहा जाता कि यात्रा से एक रात पहले ही माँ ने उन्हें सपने में आकर दर्शन दिए और कहा, बनारस जाने की ज़रूरत नहीं है, तुम गंगा नदी के तट पर एक सुंदर मंदिर में मेरी मूर्ति स्थापित करो, वहाँ मेरी पूजा की व्यवस्था करो।
तब मैं स्वयं की छवि में प्रकट रहूंगी और उस स्थान पर पूजा स्वीकार करूंगी। इसके बाद रासमणि ने dakshineswar में काली मंदिर की स्थापना की। यह एक बहुत प्रमुख तीर्थ बना। यहाँ दर्शनार्थियों की काफ़ी भीड़ लगी रहती है। यह मंदिर विश्व प्रसिद्ध भी माना जाता है। dakshineswar kali mandir उत्तर कोलकाता के बैरकपुर में हुगली नदी के किनारे स्थित है। इस मंदिर की मुख्य देवी भवतारिणी या काली माता हैं। यह कलकत्ता के सबसे प्रसिद्ध मंदिरों में से एक है और कई मायनों में कालीघाट मंदिर के बाद सबसे प्रसिद्ध काली मंदिर है। dakshineswar mandir स्वामी रामकृष्ण परमहंस की कर्मभूमि रहा है। वर्ष अठारह सौ सत्तावन और अड़सठ के बीच स्वामी रामकृष्ण परमहंस इस मंदिर के पुरोहित हुआ करते थे। मंदिर के मुख्य प्रांगण के उत्तर पश्चिम कोने में रामकृष्ण परमहंस का कक्ष आज भी उनकी ऐतिहासिक स्मृति के रूप में संरक्षित करके रखा गया है। आप सोच सकते हैं, जो मंदिर इतना प्रसिद्ध हो, जिसका सीधा रिश्ता रामकृष्ण परमहंस से हो, रामकृष्ण परमहंस और विवेकानंद का रिश्ता भी हम सब जानते हैं, उसके बाद भी 150 साल से यह मुकदमा भारतीय अदालतों की चक्कर काट रहा है। तो इससे समझ सकते हैं कि अदालतों का नज़रिया मुकदमों को लेकर के क्या है और कितनी पीढ़ियां गुजर सकती हैं आपको अगर फैसले का इंतज़ार करना पड़े तो। इस बार इतना ही, अगली बार फिर मिलेंगे किसी नए सवाल पर नए ढंग से बात करने के लिए। तब तक के लिए नमस्कार।